जिस समय दूसरे 10 से 15 साल के बच्चे टीवी पर कार्टून, ट्रैवल या लिविंग या अन्य दूसरे कार्यक्रम देखकर अपना मनोरंजन करते थे, उसी समय उन्हीं की उम्र की एक तेरह साल की बच्ची GITANJALI_RAO विज्ञान व तकनीकी से संबंधित कार्यक्रमों को बड़े ध्यान से देखती थी व इससे संबंधित समाचारों पर उसकी नज़र रहती थी। GITANJALI_RAO भारतीय मूल के राम राव व भारती राव की बेटी हैं, जो कि वर्तमान में डेनवर, कोलोराडो, अमेरिका में रहते हैं। ऐसे ही एक दिन समाचार देखते समय गीतांजलि को अमेरिका के फिनलैंड शहर में हो रहे वाटर क्राइसिस यानी पानी की समस्या के बारे में पता चला। मसला ये था कि पीने के पानी में लेड की मात्रा बढ़ती जा रही थी, जिससे कि वो पानी पीने लायक नहीं रहता। लेड एक रसायन है जो मानव शरीर के लिए हानिकारक होता है। इस समाचार ने गीतांजलि को सोचने के लिए मजबूर किया और तेरह साल की गीतांजलि ने तय किया कि वो कुछ ऐसा करेगी जिससे पूरे शहर की मदद हो पाए। उस समय अमेरिका के कई शहरों में पानी की समस्या बढ़ गई थी, इसीलिए उनकी एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के सदस्य घर-घर जाकर पानी के नमूनों को इकट्ठा करते थे। इसी दौरान गीतांजलि को ये पता चला कि उनकी माँ व अन्य लोग पानी को जांचने के लिए बेसिक टेस्ट स्ट्रिप का इस्तेमाल कर रहे हैं। यह सब देखकर गीतांजलि के मन में एक ऐसा डिवाइस बनाने का आइडिया आया जो कि लेड की मात्रा पानी में आसानी से जांच सके। इसके लिए गीतांजलि ने थ्री एम कंपनी के रिसर्च डिपार्टमेंट से संपर्क किया, अपने रिसर्च की शुरुआत की। थ्री एम एक अमेरिकन कंपनी है जिसका फुल फॉर्म है Minnesota mining and manufacturing company. ये कंपनी कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट बनाने के लिए जानी जाती है। थ्री एम के रिसर्चर ने गीतांजलि का पूरे दिल से स्वागत किया व गीतांजलि के आइडिया को पूरी तरह से सपोर्ट किया और अंततः गीतांजलि की सोच को एक नया रास्ता भी मिला। वो गीतांजलि के छुपे हुए टैलेंट को एक मौका भी मिला और यहाँ से एक छोटी सी उम्र के वैज्ञानिक की यात्रा शुरू हुई और गीतांजलि ने अपना डिवाइस टेथीस लॉन्च किया। टेथीस एक छोटा सा डिवाइस है या कहें कि लेड सेंसिंग यूनिट है, जो कि एक नौ वोल्ट की बैटरी से चलती है, जिसमें एक ब्लूटूथ एक्सटेंशन है, एक स्मार्ट सेंसर है और कार्बन के नैनो ट्यूब्स लगे हैं जो लेड के साथ चार्ज होने से अपना रंग और रेजिस्टेंस बदलते हैं और हमें ये पता चल जाता है कि पानी में लेड की मात्रा कितनी है। और अब तो स्थिति ये है कि अमेरिका के अलावा बाकी के देशों ने भी टेथिस का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। टेथिस की विशेषता यह भी है कि यह फास्ट है, एक्यूरेट है, पोर्टेबल है एंड पॉकेट फ्रेंडली है। भारतीय करेंसी में इसका मूल्य मात्र तेरह सौ रुपये है। इस सक्सेसफुल डिवाइस को बनाने के बाद गीतांजलि को दुनिया भर में बहुत सारे सम्मानों से नवाजा गया। 2017 में अमेरिका का टॉप YOUNGEST_SCIENTIST अवार्ड दिया गया पच्चीस हज़ार डॉलर के कैश प्राइस के साथ। 2018 में US environmental protection agency youth award भी गीतांजलि को मिला। इसके साथ ही top health pillar prize student challenge भी गीतांजलि ने जीता। 2019 में फोर्ब्स के 30 अंडर 30 की लिस्ट में भी गीतांजलि को शामिल किया गया। गीतांजलि टेडेक्स की तीन बार speaker भी रह चुकी हैं। इस बच्ची ने साइबर बुलिंग के अगेंस्ट एक सॉफ्टवेयर भी बनाया है और इस तरह के कई वैज्ञानिक डिवाइसेस के आइडिया पर वो काम करती ही रहती है। गीतांजलि का कहना है कि पिक्चरों के सुपर हीरोज़ यदि असल ज़िंदगी में आ जाएं तो हम में से हर कोई उनको रिस्पेक्ट भी करेगा, अप्रिशिएट भी करेगा। लेकिन रियल लाइफ के वैज्ञानिक वो अन्य लोग जो ऐतिहासिक रिसर्च करके दुनिया को बदलने में मदद करते हैं, लोगों की समस्याओं का हल निकालते हैं और उन्हें बेहतर ज़िंदगी देने में मदद करते हैं, जो किसी हीरो से कम नहीं होते, उन्हें लोग कई बार नज़रअंदाज कर देते हैं। गीतांजलि की कहानी से आपने क्या सीखा ये तो आप ही जाने, लेकिन मेरी छोटी सी बुद्धि में एक बात मजबूती से उभर कर आती है कि यदि आप कुछ बड़ा काम करना चाहते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं, कुछ कमाल करना चाहते हैं, तो उम्र कभी भी बाधा नहीं बनती। यदि आपके पास भी कोई आइडिया है तो उसे रास्ता दिखाइए, अमल में लाइए और जो चाहते हैं उसे हासिल करिए, कमाल करिए, खुद के लिए भी और दुनिया के लिए भी।